कि अधिता स्मेदों पदेखे नहर। कैसे पहले हैं कि तो उसके प्रोपर्टी की बात करें गए यानि कि लिविंग और जीवों के उन तो जीवों के उन में यहां पर पढ़ना है तो सजीवों में होता है ग्रोज यानि की वृधि होती है लिविंग होते हैं उनके बाड़ी में खेमिकल रियक्शन होता है उसके बाद है यानि की अधियर और अर्गनाजेशन का मतलब क्या होता है लिविंग में होता है उसके बाद की रियक्शन के प्रतीव वह अपनी प्रतिक्रिया दिखा सकता है देडिस पॉंशियसनेस तो मैंने बताया हुआ था कि मैंने बतना हुआ था कि जो ऐदि हम बात करेंगे सजीव और निर्जीव में क्या अंतर है तो बहुत बात क्या होता है यह वो नहीं होता है यह करते हैं वो के सारे हैं जो कि सजीवों में होते हैं तो ये हैं उनके तो कि या फिर बोलाव करेंटर एक होता है defining property defining property का मतलब यह होता है defining property का मतलब यह होता है कि निश्रीत रूप से वो होगा ही होगा उसका कोई exception नहीं होगा जिसमें मैंने बतलाया हुआ था कि जो living organism का एक property है growth यानि कि वृति तो हम बात करें living में तो living में यह होता है बट यह हम बात करें non living में तो non living में भी इसका एक तो non living में भी इसका एक exception है mountain पहार जो कि है तो non living लेकिन उसमें भी growth होता है इसलिए growth क्या होगा living organism का property तो होगा उसका characteristics तो होगा उसका feature तो होगा लेकिन उसका defining property नहीं होगा उसके बाद reproduction दूसरा आयत है reproduction तो reproduction में क्या होता है यह reproduction का भी exception होता है इसलिए reproduction भी है defining property नहीं है जैसे कि मैंने वहां पर समझाया भी हुआ था कि reproduction यह हम बात करें एक हम बात करें infertile human couple जिसको बोलते हैं बांच तो वह जो बच्चे पैदा नहीं कर पाते हैं जो बांच जिसको बच्चे पैदा नहीं कर पाते हैं एक तो वह हो गए रिप्रोड़क्शन करें एक्सेप्शन हुए और defining feature क्या बूलता है defining feature का मिसलब उसका कोई exception नहीं होगा तो रिप्रोड़क्शन है इसलिए reproduction प्रोपर्टी तो है लेकिन defining property नहीं है तो देखो यहां पर लिख क्या रहा है यह एक ऐसा प्रोड़क्शन प्रोड़क्शन है जिसमें प्रोड़क्शन होता है यानि कि बच्चे जो नए बच्चे है जो नया जनरेशन है और वह अब अपने पेरेंट के जाते जैसे मालों human है तो human ही अब यहीं होता है कि जो इनसान नाग नागी को चनव किया है और यह लाइफ में जो इसान है इंसान का बच्चा इंसान है होगा अब बंदर का बंदर होगा अभी मत खुलना इस पर बंदर जगा देखा यह तो रिप्रोड़क्शन किसको बोलेंगे रिप्रोड़क जब क्लास 12 में आओंगे तो यह पढ़ाएंगे जो रिप्रोड़क्शन होता है वह तो तरीके से होता है एक होता है इस तैस बोलते किसको है नाम से यहां पर स्पर्ष्ट रोता है है इसको सक्ष्क बोलेंगे बिल्कुल यहां से इस परिच वह जाएगा यानि कि यहां पर वर्ड ही आ रहा है सेक्सुल बोलेंगे और रेप्रोडक्शन का वैसा टाइप या फिर रिप्रोडक्शन की वैसी प्रकिरिया जिसके द्वारा कोई शिव अपने ही समान बच्चे को जब देता है लेकिन जिसमें क्या होता है जो gamet का formation होता है यानि कि this time has Вас truth होता है और look मिलता भी यारिक कि means मिलता भी यानि कि male के अंदर sperm बनेगा और female के अंदर ovum बनेगा और वो तोनों मिलेंगे भी ऐसा जो much reproduction उसको क्या हो लेंगे sexual reproduction जो कि यूमन में बात करें तो हमें क्या होता है। दूसरी एक मतलब नौट और सेक्स यहां पर नहीं हो रहा है जब यहां पर सेक्स होई नहीं रहा है तो यहां पर मेल और फिमल की जरूद भी नहीं है होता है तो यह किसमें होता है जो चोटे जीव होते हैं जैसे कि यहां पर स्याद रखना कि रिप्रोड़क्शन क्या होता है रिप्रोड़क्शन एक ऐसा बाइविजिकल प्रोसेस है जिसके द्वारा कोई जीव अपनी ही समान बच्चे को जन्म देता है ठीक इन यूनिसेल्यूलर और्गेश्म को ग्रोथ एंड रिप्रोड़क्शन आर ते से उनिप स्थाउन में उनिसेल्यूलर और्गेश्म में तो यूनि-सेल्यूलर और्गेश्म में प्लूस और्गेश्म में से लिप्रोड़क्श्न क्या है जीढंकर यूंड ह यू केरियोटिक एक यू किया है यू मन है एक मैं ले लिया उनीचिटरर और एक तरफ मैंने लिया हमारे में क्या होता है हमारे में का मतलब क्या होता है कि हमारे बॉडी के अंदर का मतलब क्या हुआ कि बच्चे पैदा होंगे हमारे में दोनों अलग हो गया लेकिन यहीं अपना नंबर बढ़ाता है कि इसके द्वारा है सेल क्योंकि इसके पास एक पढ़ाएं के अगला चप्त आएगा लेवल ऑफ बॉडी और्गनाइजेशन लेवल ऑफ बॉडी और्गनाइजेशन किसको कहते हैं जिसमें कुछ ऐसे जीव होते हैं जिसके पास सिर्फ सेल्यूर होता है तिशू नहीं होता है कुछ ऐसे जीव होते हैं जिनके पास इशू होता है उसके उपर का लेवल नहीं होता कुछ ऐसे जीव होते हैं जिनके पास और्गन सिस्टम भी होता है लेकिन प्रॉपर वो और्गेनिस्ट अपर लेवल पर नहीं होते है यदि हम बात करें अपनी है तो हमारे में हमारे में क्या है हमारे में पूरा और्गेनिस्ट लेवल है यानि कि हमारे पास सेल भी है पीशू भी है और अर्गन भी है और सिस्टम भी है हमारे पास ये सारी च जाएगा मतलब क्या हुआ यहां पर से लिवीजन हुआ और रेप्रोडक्शन का भी मतलब क्या होता है कि वह एक है तो वह अपने बच्चे को पैदा करें अब यह पहले एक ही था दिवाइड होकर के दो हो गया मतलब इसने दो बच्चे पैदा किये यानि कि यदि हम बात करे जो हिंथी मीडियम वाले होगे एक वो शिख कीए जीव तो यदि हम बात करें यूनि-स्टैलीलर और रोर्गैने रोगने विस्टेल इमें और यूनि थे सेल डिवीजन पर इसेल डीयजन सयल ग्रोजस्ट और यूनि रीविजन प्रोड़त्षन नी होता है जी हम एक है यानि कि देखो इसमें रिपोड़क्शन हो रहा है मतलब यह जो पहने एक सेल है अब दो सेल में कनवर्ट हो रहा है मतलब रिप्रोड़क्शन हो कैसे रहा है क्योंकि यह यूनिस्टेलर और आर्गेनिज्म है ठीक कि आप देखो छुक्कि मैंने क्या बतला है रिप्रोड़क्शन होता है रिप्रोड़क्शन भी अक डिपाईनिंग फीचर महीं है लेविंग और गनिज्म का इक बीचरर है एकरेक्टर है है उनमें रिप्रोड़क्शन होता है लेकिन उसका कुछ एक्सेप्शन भी है जैसे कि करते हैं जैसे कि हो गए दोसरा वर्कर नहीं होती है एक होती है और एक वर्कर मदमक्षी और एक होती है ईब करने वाली मदुमक्थी है कं कौन से ऐसे चीव है जो वच्चे पैदा नहीं सकते हैं देखो गए मियूल खचर दूसरा वर्कर भी काम करने वाली मदुमत की है और तीसरे इन फर्टाइल हुमन कपल बहुत या तो फिल्मों में भी सुने होगे या फिर अपने आस पास की सुने होगे बहुत ऐसी फीमेल होती है जिसको बच्चे नहीं होते हैं यानि कि उन्हें प तो जब बस्त पईदा नहीं कर पाएंगे मतलब यह उसके अपवाद में आ जाये और जब यह उसके अफवाद में आ जायेंगे मतलब क्या होगा और है रिप्रोडक्शन भी भी लिवींग और गेंजसम का फ्रोपरटी नहीं होगा वहीं यहां पर बूला है बहुत से जीव है जो कि रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं जैसे कि म्यूल वर्कर भी और इन्फर्टाइल हुमन कपल इसलिए हम क्या बोलेंगे सबces के बिएकर गेंगे सकते है तीसरे को मेंटन करता है हमारा कि सबस्के इस लाउस्ट नुप me हमारे बॉड़ी में हमारे बोड़ी को मैंने बतला हूबा था है पहले वह को चक्रव करता है यह असे लास्ट में जो च winter लास्ट में जिसके मृति होती है उसका प्रेइन गणिर्ड होता है जैसे टूर्ड होता है जिसके पढ़ाएंगे हैं तो वहां पर चीज पढ़ाएंगे वह क्या हमारा superior मैं दो प्रकार्थी होते हैं एक होता है tak jokes深 самые यदि आइम MRS Łow करते हैं जैसे होते हैं दीटर में तो होता हुँ वैसे हम तो बीचा। कर रहे हैं वो स्दारा डेटा कहा पे प्योंता है मैं इस पुरा काम करेगा रात को जिञाएंगे मैं कुछ नजर आता है वह एक्षुल में किसका गेम है यदि ब्रेन का गेम नहीं हुआ तो फूठ रात में ही क्यों दिखते हैं दिन में क्यों नहीं यह दिखता है उसी के कारण और जिनरली हमको सपने कब आते हैं कज सबसेदी नहीं इसनलबें दर नहीं कितले स मदने केम की जुद्ध ढ़eze में नहीं सबसेदी नहीं ही पर शर्मीय किसके अध्युक्य filly ूज ने यह to-o कोई कितना भी लेट सोएगा सारे 11-12 तक तक सोजी जाएगा तो उसके बाद हमारा सब कॉंसिस माइंट ऑर कॉंसिस माइंट के गेंग होता है इसलिए हमको राज को 12 बजे ही भूद नजर आता है उसका रिजन यह है उससे पहले या कि भुरा रवान भूद नजर नहीं आता ह हुआ है इसी ज्याद है कि अब देखो यह बोला रहाए बजरात में देखा होता है तो यह बोला जाता है कि एक देखो यह बोला गया है है यह बीगाता है सुन्दो के अपोजितमें कोई ने कोई कुछ चीज़े होती है और साइंस में ही और गेनीक में यह कहा गया है कि और गेनिक कंपाउंड सा जो फॉर्मिशन है वह किसी अथ्रेसी शक्ति के द्वारा हुआ सब्सक्राइब तो यह बात सब्सक्राइब तो बहुत लोग यह मांते हैं कि यह चीद होती है अब यह चीद होता है तो दिन में क्यों नहीं दिखाई देता है यह चीद है और यह तो बूलता है हम्हान लोग आई बजे बोला हम क्या सफान ले क्यों अखाय बजे बोला कि अब क्या पता भूब को स्थैंग सब साथ तो से कि उंभी है पैसे आणी क्या था जाया कि ने अगलता है अगे टो अधो तो बूत अगेटी ना जी तो बूत तुम को किया कुछ क्यों नहीं यह बताओ प्रूब नहीं है हम प्रूब नहीं दो सकते हैं नहीं मान था नहीं मान था आज पुरा जवर अंग्रेंजों के जवरें के मास्तर हैं वाथ देखा तो हमारे के पुरे बॉडी को देकता है कि हमारा प्रें कांट्रूल करता है इसलिए देखो गें तो सबसे पहले क्या होगा कि उसके बॉडि के पार्ट डैमिज रोने साथ हुते हैं ने के इसा इस जो हमारे बॉडि में जो पार्ट है को ते देरी काम करना बंद करता है फेले हाट करना बंद करता है करना है है उसके बाद सबसे हमारा प्रीथ चांज करना बंद कर आदे hem इस प्रेंज के अंदर जो कॉन्सियस माइंड है जिसके पास पूरा टेटा है जब किसी के डेट होती है यदि कोई ऐसा पर्सन होगा आपके घर में या फिर जिसके आपने लाइफ डेट देखी होगी ठीक है यानि कि सामने से उसको मरते हुए देखा होगा नॉर्मली तो रेजे बोलेंगे इतना जमीन है बॉक्षिंसाइद इन सारे चीज़object करता है मरने से पहले तो वैसे ही हमारे पूरे के पूरे बाड़ी को कौन कंट्रोल करता है हमारा ब्रेन किसकी मदद से कंट्रोल करता है तो हमारे बाड़ी में जो प्रजेंट है कैमिकल उसकी मदद से अब वो जो कैमिकल है अब उस कैमिकल में यानि कि हमारे बाड़ी के अंदर जित की रियक्शन होते हैं कुछ चुरते हैं और कुछ तोटते हैं तो जुरना होती है इस तक बोलते हैं उस सब को बोलते हैं मैठा पॉलिज ठीक है नोट दो दो नहीं वो हो दो कोपी नहीं बिलुए कोपी नहीं बिलुए कोपी नहीं बिलुए